उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल अपने अपने टिकट फाइनल कर रहे हैं। इसमें सामाजिक से लेकर जातीय समीकरण पर खास फोकस किया जा रहा है। वहीं सपा और बसपा में मुस्लिम उम्मीदवारों को लेकर कंपटीशन लगा हुआ है। हर बार सपा को मुस्लिम के हितैषी का ज़्यादा दावा किया जाता था, वहीं इस बार बसपा सपा से बीस साबित हो रही है। टिकटों के फाइनल में बसपा ने बासठ उम्मीदवारों को अभी तक मैदान में उतारा है, जबकि उसने 231 कुल टिकट फाइनल किए हैं। यह करीब 26 फीसद से ज़्यादा होता है। वहीं सपा ने अभी तक 19 फीसद ही मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट दिए हैं। अब देखना है कि मुस्लिम उम्मीदवार कितना किस सीट पे विजय हासिल करते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। वहीं अगर बसपा की पुरानी रणनीतियों को देखें तो पिछली बार उसने 403 सीटों में से निन्यानवे टिकट मुस्लिम उम्मीदवार को सौंपे थे। इनका स्ट्राइक रेट पाँच फीसद ही रहा, यानी कि पाँच फीसद मुस्लिम उम्मीदवार ही हाथी पर सवार होकर विधानसभा पहुंचे। संदीप पांडे, ईटीवी भारत, लखनऊ।